उडिसा की राजधानी भुवनेश्वर से 287 कम और मयूर्भंज जिला मुख्याले से 82 कम दूर रागपुर के महुलडीहा गाउं में चहल पहल है। बढ़िये राष्ट्रपती उम्मीद्वार गोशित किया, बढ़ाई देने वालों का ताता लग गया। चारों तरफ सुरक्षा कर्मी खड़े नजर आए। ग्रामींग भी उत्साहित होकर बाहर से आने वाले मीडिया कर्मियों और लोगों का गर्मजोशी से स्वागत करते दिखे। गाव में कुछ मकान कच्चे हैं, कुछ पक्के। यहां मूलभूत सुविधा की कोई कमी नहीं है। पूरा गाव डिजिटल सुविधाओं से लेस है। जब हम द्रौपदी मुर्मु के घर की ओर बढ़े तो उनके घर से कुछ ही दूरी पर कुछ लोग खड़े मिले। जैसे ही उनसे बातचीत चुरू हुई, उनकी आखे खुशी से डबबा गई। मुर्मु को राष्ट्रपति पत के लिए उम्मीदवार बनाने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताते हुए इन लोगों ने कई कहानिया सुनाई। द्रौपदी मुर्मु के जार्खन की राज़पाल रहने के दौरान के किस्से सुनाते हुए कुछ लोगों ने बताया, वो इतनी विनम्र और मिलनसार है कि पूछिये मत। रांची राजभवन में तो गाउं के लोग राशनकार बनवाने से लेकर जमीन का विवाद सुझाने की गुहार लगाने पहांच जाते थे। इसके बावजूद उन्होंने कभी हमें निराश नहीं किया, घर संभव मदद की, वो हमेशा अपने क्शेत्र के लोगों की हर छोटी बड़ी मुश्किल में खड़ी रही। हमेशा सब के लिए खुले रहे दरवाजे स्थानिय लोगों ने बताया, उनका निजी जीवन परेशानियों से भरा रहा। पर इसका असर उन्होंने सारवजनिक जीवन पर नहीं पढ़ने दिया। पती और दो बेटों के आकस्मिक निधन का आगहात जहलने के बाद भी उ अपने गाउं को डिजिटल गाउं के रूप में विक्सित कराया। साथ साथ कई बार निजी तोर पर लोगों की आर्थिक मदद भी की। लोगों को उम्मीद हर परेशानी होगी दूर दैनिक भासकर से बातचीत करते हुए स्थानिय निवासी शुभोधी प्रधान ने कहा जिस तरह जार्खन की राजपाल रहते हुए द्रौपदी मा के दरवाजे लोगों के लिए खुले रहे। ठीक उसी तरह हमें उम्मीद है कि देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपती बनने के बाद भी जनता के लिए उनके दरवाजे खुले रहेंगे। जार्खन में हम आज ही महिला दिवस मना रहे हैं। गाउं के ही अरजुन मुर्मू ने बताया। बतौर जनप्रते निधी द्रौपदी मुर्मू ने इलाके में बहुत काम किया। गाउव में पानी पहुंचाने से लेकर सरकों तक का विकास कराया। शौचालय का निर्मान कराया। लोगों को अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए प्रेरत किया। राजनीती में जाने से पहले वो अपने घर पर गाउं के बच्चों को बुला कर खुद भी पढ़ाती थी। सरकारी स्कूल से की पढ़ाई कोई साथी नहीं पढ़ता था तो टोप देती थी। में चपल नहीं होती थी। बैठने के लिए घर से चटाई या बोरा लेकर जाना पढ़ता था। उस वक्त के हालात में भी रोज स्कूल जाती थी। उनको अगर कहीं भी धार में पुस्तक मिले उसे जरूर उठा कर पढ़ती थी। उन्होंने बताया आगे चलकर वो पढ़ाती थी। विशेशकर चात्रों की शिक्षा पर ज्यादा जोर देती थी। जीवन के शुरुआती दिनों से ही उन्हें भगवान पर अटूट विश्वास रहा है। बेटे और पती की मौत के बाद काफी लंबा समय ब्रमा कुमारी इश्वरिय विश्व विद्याले के सतसंग में गुजारती थी। स्कूल के एक शिक्षक ने बताया, देश की राष्ट्रपती के उम्मीदवार के रूप में मुर्मू के चैन के बाद से ही स्कूल के बच्चों में जबर्दस्त उत्सा है। बच्चों ने उनसे मांग की है कि वो राष्ट्रपती बंकर एक बार अपने स्कूल जरूर आएं। उन्होंने यहां शिक्षा को बढ़ावा देने की लगातार कोशिशें की। महिलाओं का शिक्षित करने के लिए उनके समर्पन और सोच का ही परिनाम रहा कि जार्खन में पहले महिला विश्व विद्याले का शिलान्यास प्रधानमंत्र नरेंद्र मोदी ने फरवरी 2019 में किया। इससे पहले उन्होंने 2010 में अपने ससुराल में करीब 6 एकर जमीन एक शिक्षन संस्थान को दान कर दी थी। आज भी स्कूल में रखी है कुर्सी। रजिस्टर में दर्ज है नाम द्रौपदी मुर्मू ने अपने जीवन की शुर जिपाल की कुर्सी तक पहुंची। जिस स्कूल में वो पढ़ाती थी, वहां आज भी उनकी कुर्सी रजिस्टर मौजूद है। नगर परिशद में भी उनकी कुर्सी सुरक्षित रखी गई है। इलाके के लोग आज भी उन्हें अपना सबसे अच्छा जनप्रतिनिधी म में चली गई थी, द्रौपदी मुर्मू आदिवासी संथाल समाज से आती हैं। एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया था कि उनका परिवार बहुत गरीब था, लिहाजा उनका शुरुवाती मकसद सिर्फ छो नौकरी करके परिवार पालना था। उनकी नौकरी लग भी गई, लेकिन ससुराल वालों के कहने पर छोड़नी पड़ी। जब उनका मन नहीं लगा तो बच्चों को मुफ्ट में पढ़ाना शुरू किया। यही से उनकी समाज सेवा की शुरुवात हुई। में मौत हो गई, जिसके बाद वे डिप्रेशन में चली गई। जैसे तैसे वे एक बेटे की मौत के सदमे से बाहर आई थी कि 2013 में भुवनेश्वर में दूसरे बेटे की भी हादसे में मौत हो गई। फिर 2014 में उन्होंने पती को भी खो दिया। इसके बाद वे पूरी तर जार्खन में हुई है। बेटी के ससुर धर्मो चरण हादसा भी बुधवार को अपनी समधन से मुलाकात के लिए पहंचे थे। उन्होंने बताया, बहुत खुशी और गर्व की बात है कि बेटे की सास देश की नई राश्ट्र पती बनेंगी। ड्रौपदरी मुर्मु का माय का उपर बेडा में है, ससुराल पहारपोर में है। द्रौपदी मुर्मु के नाम दर्ज हैं कई की रतिमान साधारन संथाली आदिवासी परिवार की मुर्मु के नाम कई की रतिमान है। वो जार्खन की पहली महिला राज्यपाल रही। उनका सबसे लंबा कार्यकाल र विपक्षी दलों की मांग पर उन्होंने भाजपा के रगुवर्दास सरकार की ओर से एक्ट से जुड़े विध्यक को वापस कर दिया। जार्खेंड में सत्ता बदलने के बावजूद राज्य में राज्यपाल के तौर पर उन्हें मौजूदा सत्ता पक्ष ने पूरा सम्मान दिया। उन्हें जार्खेंड सरकार ने यादगार विदाई दी। जार्खेंड में सम्विधान के अधिकार को लेकर शुरू हुए पत्थलगडी आंदोलन को भी उन्होंने वार्ता के जरिये हल कराने का प्रयास किया। राजयपाल का कारेकाल खत्म होने के बाद वो फिलहाल रांची के राजभवन से आकर टाटा रार्गपूर रोड के किनारे स्थित अपने आवास में रह रही थी।